हम आत्मा की चर्चा कर रहे थे, तो अभी तक तो हमने जाना कि मरने के बाद आत्मा अपने कर्मों के हिसाब से अलग-अलग जन्म लेता है, अलग-अलग शरीर में। वो जरूरी नहीं कि कोई ह्यूमन बीइंग हो, मनुष्य, पशु, पक्षी, कीड़ा मकोड़ा, पेड़ पौधे, अलग-अलग चीजों में जन्म लेता है। उसकी डिटेल में हमने डिस्कशन किया, जो भी हमारे धर्मशास्त्रों में इस पर डिस्कशन है। आज जो लास्ट पार्ट में हम जानेंगे, क्योंकि आत्मा के मरने के बाद दो तीन चीजें और जो दुनिया में जो परसेप्शन है, तो वो उन चीजों को थोड़ी क्लैरिफाई करेंगे। पहली चीज है कि is there any Swarg और नरक, Swarg Narak कुछ होता है या नहीं होता है, अगर होता है तो क्या चीज है। फिर बहुत लोग ये भूत प्रेत मानते हैं, ये भी मरने के बाद कहते हैं ये होली Spirit, ये बैड Spirit वगैरह वगैरह, ये क्या चीज है। फिर उसके कारण सोशल, बहुत सारे सोशल इविल्स पैदा हुए। तो इन चीजों पर थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे। तो पहली चीज हम Swarg और नरक की चर्चा करेंगे। पिछले बार आपने जाना कि जिस तरह के हम कर्म करते हैं उसके हिसाब से हमें लाइफ मिलता है। हमारे कर्मों के हिसाब से दूसरी चीज क्या मिलती है? एक्सपीरियंस, भोग। अच्छा भोगेंगे, बुरा भोगेंगे। और तीसरा होता है हमारे लाइफ स्पैन, आयु, जीवन। ये जो तीनों चीजें, कैसा शरीर मिलेगा, कैसा भोग मिलेगा, कैसा आयु मिलेगा, ये तीनों की कॉम्बिनेशन से जो बनता है उसको हमारे शास्त्रों में बोलते हैं स्वर्ग, नर्त्य और नरक। जिस जो शब्द हमारे यहाँ टर्मिनोलॉजी यूज होती है, जैसे पितृयान से देवलोक को जाते हैं, अर्थात अगर आपने ठीक ठाक काम किया, बहुत बुरा नहीं, बहुत अच्छा नहीं, मतलब अच्छा भी किया, कुछ बुरा भी किया, मिक्स मार्क्स किया, तो फिर आप अगेन पैदा होते हैं, मरते हैं आम लोगों के तरह। जरूरी नहीं मनुष्य के तरह, हो सकता है आप कोई एनिमल्स की जन्म ले ले विथ बेटर भो, बेटर एक्सपीरियंस, ह्यूमन बीइंग की लाइफ मिल जाए विथ बैड एक्सपीरियंस। ये समझ पाते हैं ये human being with bad experience and animals with good experience.
आपके घर में, बहुत सारे लोगों के घर में जो यहाँ कुत्ते पाले जाते हैं, मतलब कुत्ता कहना भी उनको बुरा लगता है, खैर उसका वो है ही कुत्ता, डॉग है तो ठीक है। तो जिस लग्जूरियस लाइफ आपका डॉग एंजॉय करता है ना, वो इस धरती में, इस प्लानेट में millions of millions of human being है जो ड्रीम में भी नहीं सोच सकते, जो सफरिंग आम लोग सफर करते हैं, अफ्रीका से लेकर एशिया से लेकर साउथ अमेरिका तक, लोग ड्रीम में भी नहीं सोच सकते वो सुख सुविधाएं, वो खाना पीना, वो लग्जरी जो आपके घर में कुत्तों को मिलता है। तो क्या हुआ कि किसी कर्म के कारण उसको नॉन ह्यूमन लाइफ मिला, थोड़ा लोअर कर्म, खराब कर्म के कारण, पर कुछ और अच्छे कर्म थे जिसके कारण उसको आप जैसे लोगों के घर में सहारा मिला है। वैसे तो स्ट्रीट डॉग भी दुनिया भर में करोड़ों में है जो बेचारे नर्क की जिंदगी भोगते। इसी तरह किसी को कुछ अच्छे कर्म के कारण ह्यूमन लाइफ मिला, पर अब्यूसिव पेरेंट्स हैं, स्लम में रहता है, गरीब है, या बहुत सारे जगह तो सिर्फ महिला होना ही, लेडी होना भी एक्सट्रीमली हेल्पफुल, मतलब नर्क वाला जीवन है। इस धरती में करोड़ों करोड़ों लेडीज हैं जो किसी एनिमल से भी बदतर जिंदगी जीते हैं। और ऐसा नहीं कि उसको ढूंढने के लिए आपको कोई दूर दराज ट्राइबल एरिया में जाने की या भारत के किसी गांव में, इसी अमेरिका में, ह्यूस्टन में, कहीं भी मिलेगा वो। वो आपको शहरों में, गांव में, वेल डेवलप्ड कंट्रीज में, पुअर कंट्रीज में कहीं भी मिलेगा जो महिलाओं की दुर्दशा है, बहुत सारे महिलाओं की। तो कहीं सुख अच्छा हो जाता है, कहीं दुख अच्छा हो जाता है, कहीं शरीर अच्छा मिलता है, कहीं भोग अच्छा मिलता है। ये जो सारी प्रोसीजर है, ये जो सुख दुखों के मिक्सचर लाइफ, इसको यमलोक कहते हैं। यमलोक मतलब the place of Yama, Yama means regulation. दूसरा होता है जहां आप अच्छा काम ज्यादा आपका है, बुरा काम कम है, जिसके हमारे यहाँ शास्त्रों में कहते हैं इष्टापूर्त। इष्ट कहते हैं यज्ञ, अर्थात जो रिलीजियस एक्टिविटीज है, भगवान की भक्ति करना, मन को, मन शरीर को प्योर प्योर रखना, अच्छा सोचना, अच्छा बोलना, अच्छा करना, भगवान की भक्ति करना, खाली इतने में नहीं चलेगा। अपूर्त फिलांथ्रोपिक एक्टिविटीज भी करते हैं, अर्थात दूसरों की भला करना, इंडिविजुअल की, कम्युनिटी की, जो भी हो, आप अच्छा काम करते रहते हैं तो आपको पितृयान से चंद्रलोक मिलता है। ये पितृयान क्या होता है? Again you have to go through the parenting, मतलब आप माँ बाप, आपके कोई माँ बाप बनेंगे जब आप अगले बार पैदा होंगे, वो इंसान माँ बाप बनेंगे आपके जरूर। हाँ ठीक है, आपको एनिमल लाइफ नहीं मिलेगा, इंसान लाइफ मिलेगा, ये गारंटी है। अगर आपके कर्म अच्छे हैं, विचार अच्छे हैं और दूसरों का भला भी करते हैं और भगवान भक्त जो भी करते हैं तो आपको मिलेगा, पर पेरेंट्स के थ्रू मिलेगा, अर्थात आपको जन्म लेना पड़ेगा। पर वो जन्म जहां आप फिजिकली भी बड़े अच्छे होंगे, फैमिली भी अच्छी होगी, आपकी भोग एक्सपीरियंस भी अच्छा होगा। मतलब मनुष्य जन्म में भी मिलेंगे, पर आप पैदा होंगे जी ट्रंप के घर में, गांधी घर में पैदा होंगे, है ना। आपको कुछ भी नहीं आता हो, मतलब आप दुनिया के one of the best stupid person हो, पर तब भी आप गांधी फैमिली में पैदा हो जाएंगे, प्राइम मिनिस्टर तो बन ही जाएंगे। सी द द डेस्टिनी, पूर्व कर्म फल, ये है स्वर्ग की लाइफ ना। कुछ किए कराए बिना, मेहनत किए बिना आप लग्जरियस लाइफ जीते हैं। आप बहुत बिलियनर के घर में पैदा होते हैं, आप पैदा होते ही नौकर चाकर चारों तरफ हैं, हर सुख सुविधाएं आपके लिए तैयार हैं, आपको छींक आई नहीं कि चार डॉक्टर हाजिर हो जाते हैं, ये पसंद नहीं तो दो मिनट में वो निकल जाता है। यह है स्वर्ग, इसी को कहते हैं चंद्रलोक, जहां आप एंजॉय करते हो, खुशी को, सुख को मिलता है। वो ठीक है, सुख को आप एंजॉय, सुख मिल के आप खुश हो पाते हो नहीं हो पाते हो, वो एक अलग प्रॉब्लम है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। क्योंकि जब बहुत ज्यादा सुख मिलता है ना, फिर हम इतने हैबिचुअल हो जाते हैं, फिर हमारा एक्सपेक्टेशन उसे बेयॉन्ड हो जाता है, फिर हम दुखी होते हैं। इसीलिए कोई कितने बिलियनरी हो या गरीब हो, कोई किस कोई कितने लग्जरियस लाइफ जीता हो या बिल्कुल सफर करता हो, दोनों में जो feeling of pain and pleasure वो समटाइम सेम ही होता है, क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशन हाई हो जाता है, फिर आप हर तरह के प्लेजरेबल लाइफ को जीते हुए भी आप फ्रस्ट्रेटेड हो, जिसको कुछ भी नहीं मिलता जितना उतना, वो एक अलग चीज है। इसीलिए आप पुराणों में जो देवताओं की कहानियां पढ़ते हैं माइथोलॉजिकल, वो देवताएं आप देखते हैं कैसे सुख सुविधाओं से भरे हैं, अमर हैं, तो भी जेलेसी करते हैं, गुस्सा करते हैं, दुनिया भर के मैनिपुलेशन करते रहते हैं।
तो ऐसा नहीं कि आपको स्वर्ग मिल जाए, सब कुछ सुख मिल जाए तो आप बड़े अच्छे इंसान हैं और बड़े खुश मिलेंगे, जरूरी नहीं है। खुश होना ना होना ये एक स्टेट ऑफ माइंड है, वो एक दूसरी सब्जेक्ट है। पर आपको एक्सटर्नली बहुत सारे लग्जरी मिलेगी, दैट इज द स्वर्ग। और अगर आप उससे अपने आप को स्पिरिचुअली बहुत ज्यादा एनलाइटेंड कर दिया तो फिर आपको देवयान से ब्रह्मलोक में मिलेगा। ये टर्मिनोलॉजी है जिसकी सिंपल भाषा में आपको मोक्ष मिलेगा, लिबरेशन, कि जन्म मृत्यु के चक्र से आप छूट जाएंगे, परमात्मा में एब्सोल्यूट आनंद भोगेंगे। ये तीन स्टेजेस जाना। चौथी स्टेजेस जिसको कहते हैं नर्क, और मोस्टली जो अयोनिज लाइफ होती है, मतलब ऐसी लाइफ जो पर्टिकुलर गर्भ से पैदा नहीं होते, जैसे कीड़े मकोड़े, इंसेक्ट, फ्लाइज, प्लांट्स, ट्रीज, है ना, वेजिटेशंस, जो बहुत बुरे काम किए हुए होते हैं, इस तरह का जन्म मिलता है, जिनको कोई केयर ही नहीं करता, जिनके बारे में कोई सोचता भी नहीं है। आप और हम नहीं, दुनिया में कोई नहीं सोचता, जो कहीं भी कभी भी पिस जाते हैं, मारे जाते हैं, ये सब चीजें चौथा या नर्क जन्म होता है। तो आपको समझ में आया स्वर्ग मतलब जब आप एब्सोल्युटली है ना लग्जरियस लाइफ जीते हैं, पैदाइशी आपकी वैसे ही होती है, धनी, ज्ञानी, विद्वान, पावरफुल लोगों के घर में पैदा होते हैं। मर्त्य है जो आम लोगों के घर में आप जन्मते हैं और आम सुख दुख भोगते हैं। नर्क है जो बहुत लो लेवल की लाइफ होती है, जैसे आ, पेड़ पौधे और जो दूसरे एनिमल्स वगैरह। और मोक्ष है इन तीनों से अलग हो जाते हैं, जहां आपको कोई बॉडी नहीं मिलता, आप बिल्कुल free, liberated from the body, आप परमात्मा में लीन हो जाते हैं। तो जो ये जो Swarg Narak हम देखते हैं वो क्या चीज है ना? Go to hell, he will go to heaven. और आपके दरवाजे में कभी-कभी लोग आते होंगे आपके घर में, वो फ्लायर लेकर के बेल बजा के, क्या जी, तो we are here to save you. कैसे जी आप सेव करेंगे? Because Jesus is there to save you, और and he was so kind to save you. Why will he desire to save me? Because you are a sinner.
तो अच्छा, तो हम मान भी जाते, कुछ कुछ तो किया होगा पाप, तो आपकी रक्षा होगी। जब आप जीसस को गॉड मानोगे तो क्या होगा? जब डे ऑफ जजमेंट होगा, कयामत की दिन आएगी, डे ऑफ जजमेंट, उस दिन जिन जिन्होंने जीसस को अपना प्रोफेट या भगवान माना होगा, सब स्वर्ग के लिए टिकट मिल जाएगा, फ्री के टिकट। बाकियों की सब नर्क जाएंगे, they will go to hell. Condition क्या है? अरे जी मैंने बड़ा अच्छा काम किया है, मन से अच्छा हूं, विचार से अच्छा हूं, स्पिरिचुअल हूं, still you have to go to the hell. Because going heaven is conditioned, and the condition is you have to accept Jesus as your savior and the God. That's the only condition. Rest of people will go hell. तो अच्छा, वहां क्या होगा? स्वर्ग में क्या है जी? वहां गॉड एक हैं जो सिंहासन पर बैठे हैं, गोल्डन और डायमंड वाला वो एक थ्रोन है, उसमें बैठे हैं, और वहां खजूर की, अरब की खजूर और हैं, शराब पिना पिलाने के लिए सुंदर सुंदर लड़कियां हैं, और बहुत सारी चीजें वहां अवेलेबल है। That is the definition of Swarg. Okay, दूसरे Religion में आते हैं, वो कहते हैं जी वो तो जी Swarg Narak के लिए क्या क्या नहीं कर डालते स्वर्ग पाने के लिए। मतलब अभी भी जो इजराइल में चल रहा है वो भी स्वर्ग पाने के ही लिए चल रहा है। जो आपकी ट्विन, जो ट्विन टावर को तोड़ा गया वो भी स्वर्ग पाने के लिए ही किया गया है ना। वो क्या कहते हैं उसको, जन्नत, वो स्वर्ग है और नर्क है। कौन जाएगा? तो जो भगवान को मानेगा, जी तो मैं मानता हूं, नहीं अल्लाह को भी मानता हूं, नहीं चलेगा, तब भी नर्क जाएगा। जब तक आप उस पर्टिकुलर व्यक्ति को प्रोफेट नहीं मानोगे और उनके द्वारा बताया गया जो बुक है कुरान और दूसरे जो हदीस है उसको आ, उसको नहीं मानोगे as the absolute holy book, and आप इसको उसके हर एक एक वर्ड को आप एब्सोल्युटली मानोगे नहीं तब तक, और उसके हिसाब से कर्म नहीं करोगे, तो तुम कुफ्र करते हो, काफिर होते हो, तो you have to go to the hell. अच्छा, बाकी सब जन्नत जाएंगे। कब जाएंगे? जब डे ऑफ जजमेंट होगा, कयामत का दिन होगा। अब उसमें क्या लिखा है कि आप क्या करने से स्वर्ग मिलेगा? उनमें से एक है जो आप देख रहे हो, काफिरों का सफाया जब तक नहीं होगा, जितना काफिरों को मारोगे या उनको बनाओगे उतना तुम्हारे जन्नत जाने की पॉइंट्स बढ़ता जाएगा, पॉइंट्स बढ़ते जाएंगे। बस शर्त है कि पूरा दुनिया राज हमारी होनी चाहिए, उसके लिए कोशिश करो। जितना जो कोशिश करेगा स्वर्ग जाएगा। स्वर्ग में है क्या?
स्वर्ग में अगेन एक जगह जहां गॉड बैठे हुए हैं, वहां वो 72 72 वर्जन खूबसूरत लड़कियां हैं आपको 24/7 सर्विस देने के लिए, और खजूर और दूसरे तरह के पीने पिलाने का खाना है। चलिए थोड़ा और आते हैं हमारे यहाँ जो इन लोगों से कॉपी करके मॉडर्न हिंदुइज्म में पिछले 500-700 साल से जो स्वर्ग की कल्पना आई, तो, तो भी दूसरे है जी। क्या करोगे? कुछ नहीं, सेम एटीट्यूड। कर्म धर्म कुछ अच्छा बुरा करने का कोई सेंस ही नहीं है। ये दोनों में तो आपने देखा। तीसरा जो हिंदुइज्म में, जो मॉडर्न हिंदुइज्म ने जो हमने उनसे नकल किया है जी जी क्या करूं, मैंने 8 लोगों की कत्ल किया है, कोई बात नहीं, गंगा में गंगा में डुबकी लगा दे, पंडित जी को खिला दे, स्वर्ग सीधा टिकट मिलेगा। जिस स्वर्ग में क्या है? कल्प वृक्ष है। ये कल्प वृक्ष क्या होता है? वो पेड़ के नीचे खड़ा हो जाओ, बस सोच लो काश पूरी हलवा मिलती तो सामने पूरी हलवा हो जाएगा। मैं ये जो कुछ कह रहा हूं मैं मन से नहीं कह रहा हूं, मतलब यही रियलिटी है, है ना। तो जी वहां जो चाहो वो मिलेगा। फिर फिर वहां अगेन वो वाली जरूर होगी, पिलाने वाली खूबसूरत लड़कियां होंगी जिनको अप्सराएं कहते हैं। क्योंकि इन सब चीजों को सुन के किसी भी Religion की मॉडर्न बुद्धिज्म में भी सेम पैटर्न आ गया, जबकि बुद्ध तो स्वर्ग, भगवान, ईश्वर, आत्मा के खिलाफ थे। उसके बावजूद जो मॉडर्न बुद्धों को देखो वो भी इसी तरह का स्वर्ग है। इन सब चीजों में एक कॉमन चीज आपको क्या मिलेगा, कभी आपने नोट किया है? सब जगह सुंदर सुंदर लड़कियां सेवा करने के लिए मिलेंगे, वो किसी भी Religion हो। उससे आप कुछ इन्फर कर पाते हैं? स्वर्ग स्पेसिफिकली मर्दों के लिए रिजर्व है, मेल्स के लिए। तो महिलाओं का काम क्या है? जो काम यहां कर रहे थे, एंटरटेन द मेल, वहां भी वही करोगे। बस फर्क है, यहां एंटरटेन करते करते आप बूढ़ी हो जाती थी, वहां जिंदगी भर आप यंग रहेंगे, क्योंकि मेल लोग भी वहां जिंदगी भर यंग रहेंगे, तो you have to entertain them. ऐसा क्यों हुआ भाई लिख देते कि भाई वहां सुंदर सुंदर लड़के भी शराब शराब जरूर मिलता है हर एक के स्वर्ग में, वो क्रिश्चियन हो, इस्लामिक हो, मॉडर्न हिंदुइज्म हो, मॉडर्न बुद्धिस्ट हो, सब जगह शराब जरूर स्वर्ग में मिलता है। वो शराब नहीं नाम लेते हैं, वो कहते हैं जी ये जमजम, ये एक सोमरस, वो एक एक उसकी एक डिवाइन नाम दे देते हैं जो आप कन्विंस्ड हो जाओ।
क्योंकि किसी ने जिस जिन लोगों ने भी इस तरह के लिटरेचर लिखा उनमें से कोई भी लेडी थी नहीं, महिला थी नहीं। तो महिलाओं की जो ग्रीवेंस है, महिलाओं की जो इच्छाएं हैं, उसको कौन पूरा करने वाला? किसी ने लिखने वाला तो कोई था नहीं, ना कुरान, ना बाइबल, ना पुराण, किसी ने लिखने वाला था नहीं। तो स्वर्ग एक तरह के पुरुषों का, मेल्स की एक एक मोनोपोली है। <laughs> कि स्वर्ग में जो जो चीजें अवेलेबल होता है उन चीजों की आप नोट करेंगे। मैं टाइम के कारण सब चीजें डिटेल में नहीं, आप गूगल भी कर सकते हैं। जो जो चीजें वहां अवेलेबल है वो सब चीजें आज के डेट में इसी धरती पर मिलियन सब जो लोग हैं उनको अवेलेबल ऑलरेडी है। इसीलिए ज्यादातर लोग जब पढ़े लिखे पैसा आ जाता है क्यों सो कॉल्ड Religion से दूर भागते हैं? क्योंकि रिलीजन्स की जितने भी दुनिया में मॉडर्न रिलीजन्स है उनका जो गोल है टू अचीव द स्वर्ग, और स्वर्ग में कुछ स्पेसिफिक चीजें मिलती है, वो सब चीजें जब आपको यही मिल जाने लगा तो आपको फिर क्यों इतने सारे पापड़ बेलनी होगी कि मरने के बाद स्वर्ग चाहिए। आज का एक कॉमन मिडिल क्लास का व्यक्ति जो कुछ स्वर्ग में लिखा है उसका मोस्ट ऑफ थिंग है वो यही मिल जाता है। स्वर्ग में क्या है जो वहां ट्वेंटी फोर सेवन मौसम बड़ा सुहावना होता है, ना गर्मी है ना ठंड है ना बारिश है, हमेशा स्प्रिंग है। आजकल जो आप अपने घरों में रहते हो, किस कौन सा घर में रहते हो? ट्वेंटी फोर सेवन स्प्रिंग में ही तो रहते हो ना। ये जो एयर कंडीशन लगा रखा है वो क्या करता है? गर्मी में भी कूल हो, ठंड में भी कूल हो। तो आप स्वर्ग क्यों जाओगे जब आपके पास पैसे बढ़ जाती है? ध्यान रखिए, जितने भी स्वर्ग की कल्पना की गई वो मिडिल मिडिएवल एज में हुआ। हजार, बारह सौ, पंद्रह सौ, ज्यादा से ज्यादा दो हजार साल पहले, ढाई हजार साल पहले जुडाइज्म आया, वहीं से सारा ये ये ट्रेडिशन शुरू हुआ, ये माइथोलॉजिकल जो भी ये सब चीजें जो आज आप दिखते हैं। उन दिनों की सोशल स्टेटस को सोचिए, फिर स्वर्ग की स्वर्ग का इमेजिनेशन क्यों किया गया, जो स्वर्ग आज हम बात करते हैं तो आपको समझ में आया। आज से 700-800 साल पहले भी कोई राजा नवाब भारत में, कोई बहुत बड़ा सम्राट है ना, सोवरेन किंग, वो वो जितना सुख भोगता था उसे हजार गुना ज्यादा सुख एक मिडिल क्लास का व्यक्ति आज भोगता है। तो गर्म लगे तो क्या करते थे जी 700-800 साल पहले?
अगर बहुत बड़ा राजा महाराजा हो तो बड़ी बड़ी चटाइयां होती थी, है ना, चटाई समझते हैं, वो चटाइयों को लटका दी जाती थी, जो स्लेब होते थे वो उसको खींचते रहते थे ट्वेंटी फोर आवर, तो थोड़ी हवा चलती थी और नीचे पानी थोड़ा छिड़क लेते थे। और आप आप अगर लोअर मिडिल क्लास भी आदमी हो, आप यूएसए में रहते हो, आप स्विच भी ऑन करना नहीं पड़ता है, आप बस उसको फिक्स कर देते हो, वो जो उसका टेम्परेचर, दिन रात महीनों महीनों आप आराम से जीतते हो, ना स्विच भी ऑन करने की जरूरत है ना पंखे की भी जरूरत है। सोचिए आप उस राजा से ज्यादा स्वर्ग में हो कि नहीं हो। उस समय खाने पीने के लिए सामान नहीं होते थे, जिनके पास बहुत पैसा होता था या तो उनके पास थोड़ा बहुत होता था, गरीबों के पास इतनी नहीं होती थी। और बड़ा हो छोटा हो बीमार हर कोई रहता था, क्योंकि मेडिकल फैसिलिटीज या मेडिकल साइंस इतना ज्यादा डेवलप नहीं था कि हर बीमारी का इलाज सबके पास हो। आज तो बड़ी से बड़ी बीमारियां भी हो जाए तो भी, जैसे कैंसर जैसे खतरनाक बीमारी भी हो जाए तो भी बचने की चांस है, और बहुत सारे लोग बच जाते हैं अगर कैंसर की स्टेज छोटी हो। कल्पना करिए आज से जब चश्मा बनी नहीं थी, जिनको ये मोतियाबिंद भी हो जाती थी ना हल्की सी, आजकल आप पांच मिनट में सर्जरी करके आ जाते हैं, वो जिंदगी भर के लिए अंधा हो जाते थे। तो सपना क्या देखते थे? काश कोई ऐसी लाइफ हो जहां चौबीस घंटे आंखें हो, काश कोई ऐसी लाइफ हो जहां खाने पीने की सामान खूब मिलता हो, काश कोई ऐसी लाइफ हो जहां ये इतनी एक्सट्रीम ठंड, गर्मी, बारिश से बचा जा सके, काश कोई ऐसी लाइफ हो जहां बीमारी ना पड़े, जहां बुढ़ापा ना आए, और काश कोई ऐसी लाइफ हो, क्योंकि after end of the day male है, पुरुष है, जहां चौबीस घंटे मैं नब्बे का हो जाऊं पर लड़की मुझे अठारह उन्नीस बीस साल की अवेलेबल हो ट्वेंटी फोर आवर सेवन सेवन के लिए। अब ये चीजें तो हो नहीं सकता जी ह्यूमन लाइफ में। चलो राजा महाराजे थोड़ी बहुत कुछ पूरा कर ले, पर बुढ़ा तो उनको भी होना होता है, बीमारी तो उनको भी आती है। अब अस्सी साल में खाने को कुछ भी मन करे तो क्या खाएंगे, पैसा हो तो कहाँ खाएंगे। तो फिर एक कंसेप्ट पैदा होता है, इमेजिनेशन ऑफ स्वर्ग। फिर जंप करते हैं हमारे जैसे रिलीजियस लोग।
ये करो, वहां जो तुम्हें सुख यहां नहीं मिल रहा है वो सुख हमें वहां दिलवाएंगे। उसका नाम स्वर्ग है। कौन दिलाएगा? हम दिलाएंगे। मतलब हम, मतलब मेरे जैसे जो रिलीजियस लोग हैं, आपके जो रिलीजियस गुरु हैं, बाबा हैं, जो भी हैं, वो दिलाएंगे। और अगर आप हमारी बात नहीं मानते हो, जैसे हम कहते हैं कि इस इस तरह के फॉलो करो, हर Religion के अपने रिलीजियस लीडर है, तो आपकी क्या हालत होगी? जो अभी भी थोड़ा बहुत मिल रहा है ना, वो भी नहीं रहने वाला। नर्क में जाओगे, नर्क में। तो इंसानों को डराकर अपने बनाए गए इमेजिनरी एक Religion के प्रति अट्रैक्ट करना, इसीलिए सारे Religion में भगवान के प्रति डर सिखाया जाता है, इवन आज के मॉडर्न हिंदुइज्म में भी। पर आपके जो सनातन धर्म है उसमें कहीं डर की कोई नामो निशान नहीं मिलेगा कि भगवान से डरो। ये अब्राहिमिक कंसेप्ट है, फियर ऑफ गॉड। हमारे ये तो, हमारे यहाँ तो है भक्ति, लव योर गॉड, भगवान से प्यार करो। अगर प्यार नहीं भी कर सकते हो, डजंट, डोंट वरी, भगवान कुछ नहीं बिगाड़ेगा अगर भगवान से प्यार नहीं करते हो। अच्छा काम करो, ऑनेस्ट रहो, अपने कर्म ठीक रखो। हाँ, भगवान से प्यार करोगे तो ठीक है, आपको आशीर्वाद मिलेगा, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। प्यार सिखाया जाता है, डर नहीं। तो इस डर और लालच जब Religion का बेसिक बनते हैं तो वहीं से शुरू होती है ये इमेजिनरी Swarg और नरक की कल्पना। अगर मैं नटशेल बोलूं, जो हमारी अतृप्त इच्छाएं हैं, जो अनफुलफिल्ड डिजायर्स हैं, और खास करके केवल एंड केवल मेल्स के, पुरुषों की, स्त्रियों की तो हटाई दीजिए। तो और थोड़ा इसको समराइज करते हैं, पुरुषों की अतृप्त इच्छाओं का, अनफुलफिल्ड डिजायर्स की जो एक ड्रीम लैंड है, उसी को स्वर्ग कहा जाता है। But you are free to believe और नॉट. <laughs> तो नर्क ठीक अपोजिट है। जब आप हमारी बात नहीं मानोगे तो हम आपको नर्क भेजेंगे। पर हम, क्या स्वर्ग और नर्क का रियल मीनिंग क्या है वो हमने शुरू में बताया। स्वर्ग मतलब सुख भोगने का, स्व मतलब आनंद, ग मतलब पाने का रास्ता।
स्वः गम्यते इति स्वर्ग, जिसके द्वारा सुख मिले, जहां पर सुख मिले वो स्वर्ग है। वो तुम्हारी फैमिली हो सकती है, वो तुम्हारा घर हो सकता है, तुम्हारी लाइफस्टाइल है। It's a stage, it's a state of mind, state of life. तुम्हारी लाइफ अगर अच्छी अच्छी है तो तुम स्वर्ग में हो, अगर तुम्हारी लाइफ खराब है, मिजरेबल है, सफरिंग है, तो तुम्हारा नर्क जीवन है। इसी ह्यूस्टन में भी लाखों लोग नरक में जीते हैं, छोटे छोटे बच्चे किडनैप्ड हो जाते हैं, उठा के ले जाते हैं, फिर उनको उनके साथ क्या क्या गंदा व्यवहार होता है, फिर उनको जो जो ब्लैक मार्केट में ढकेल दिया जाता है, जहां ड्रग है, सेक्स है। छोटे छोटे लड़के लड़कियां पूरी जिंदगी उनका बॉडी माइंड सब कुछ रोंदा जाता है। फ्रीडम के नाम पर एक छोटी सी कमरा होती है जहां कभी बाहर की सनलाइट पड़े ना पड़े, हो लाइफ गुजार देते हैं। इसी ह्यूस्टन में ही है, लाखों में है। कौन सी जिंदगी आप इनको बोलोगे? नर्क क्या इससे बदतर है? आप सोच नहीं सकते हो जो उनके साथ होता है। अभी आपने देखा जिन जो मिडिल ईस्ट में जो घटना आपने देखा उस रात को जब हमास वालों ने घुस के, ठीक है आप पॉलिटिकली लड़ाई लड़ते हैं, दैट्स ए डिफरेंट थिंग। जिन बच्चों को, महिलाओं को उठा के ले गए, होस्टेज बना के रखे, उनके साथ क्या हो रहा होगा आप सोच सकते हैं? Is it less than any नर्क? याजदियों के साथ, याजदी लड़कियों के साथ जो हुआ और हो रहा है, कभी इन सब चीजों को पढ़िए, स्वर्ग नर्क लाइफ आपको समझ में आएगा। हम बड़े यूटोपिया में रहते हैं, मतलब हमें लगता है दुनिया तो बड़ा हा हा पिंकी पिंकी रोजी रोजी है, क्योंकि आपकी लाइफ रोजी रोजी है। आपके बगल में क्या होता है आप सोच नहीं सकते। चलिए, ये है स्वर्ग। स्वर्ग मतलब स्टेट ऑफ लाइफ है, जहां सुख मिले वो स्वर्ग है, जहां मिजरी और सफरिंग एक्सट्रीम हो नर्क है, इन बिटवीन जहां मिक्स है वो मर्त्य या मनुष्य जीवन है। अब आते हैं अगला इंटरेस्टिंग जो बातें हैं, भूत प्रेत, बुरी आत्माएं, शैतान, dayan, chudail. चलिए आपको एक चीज दिखाते हैं बताने से पहले।
तो मैंने गूगल में टाइप किया आत्मा। अब आत्मा तो आपने आत्मा के ऊपर इतने प्रवचन सुना, हिंदी में टाइप किया आत्मा, मुझे देखिए कितने साइट्स मिले और वो साइट्स का हेडिंग क्या था, ये जरूर जान लेना कि हम हिंदू लोग कितने ज्यादा इग्नोरेंट हो चुके हैं और कितने दूसरों के द्वारा इन्फ्लुएंस्ड हो चुके हैं। मैंने टाइप किया आत्मा का लक्षण, दुष्ट आत्मा का लक्षण यूट्यूब में आया। ये दस लक्षण बताते हैं शरीर पे भूत है, पापी आत्मा के लक्षण, भूत प्रेतों के दस रहस्य, भूत प्रेत दोषों को पहचाने, अतृप्त आत्माएं, भूत प्रेतों के दस रहस्य, शरीर और आत्मा का लक्षण, भूत प्रेत क्या होते हैं, घर में भूत प्रेत होने का क्या लक्षण है, आदि आदि। अनपढ़ होने पर क्या होता है, ये सारे के सारे साइट हिंदुओं का है, मैं किसी मुसलमान क्रिश्चियन की बात नहीं कर रहा हूं। <laughs> और जिन्होंने वेबसाइट बनाया, यूट्यूब बनाया, तो पढ़े लिखे ही तो होंगे, कोई अनपढ़ गंवार गांव का तो नहीं होगा, वो तो आपको एजुकेट करने के लिए डाला है। ये है हिंदुओं की हालत। मतलब वो आत्मा से सीधा कहां पहुंच जाते हैं? भूत प्रेत डायन chudail. चलिए डिस्कशन करने से पहले कुछ पिक्चर देख लीजिए। वैसे तो इस पर अभी हमने रिसेंटली भूत प्रेत पर एक प्रवचन रखा था, पर कॉन्टेक्स्ट आया तो देख लीजिए भूत प्रेत कैसे होते हैं। हो सकता है आप कहीं ये इनमें से कोई मिल जाए आपको, तो you have to be aware about it. Picture देखते रहिएगा। अब ये सब सच घटनाएं हैं, इसको आप ऐसे मजाक में मत उड़ाएं। चलिए ये तो बाद में देखेंगे, ये बेचारी महिलाओं के साथ जो जुल्म होता है। ये है भूत प्रेत। भारत में आप कहीं भी जाएंगे, छोटे शहरों में, गांव में, एक ट्रक वाला कहानी सुनाएगा, हर ट्रक वाला सुनाएगा भूत प्रेत की कहानी। जी ड्राइव करके जा रहा था, वो वहां एक मोड़ पड़ता है, वहां हमने सुना था वहां एक भूतनी रहती है, तो वहां अचानक वो गाड़ी ब्रेक लग गई और वहां एक सफेद साड़ी पहन करके आई। घबराया, थोड़ी देर तक वो घूमी फिरी, फिर पता नहीं कहाँ गायब हो गई। हर ट्रक ट्रक ड्राइवर की अपनी स्टोरी होगी भूत प्रेत की। और बहुत सारे लोग हैं सुनाते रहते हैं अलग अलग तरह के। पर वैसे मुझे आज तक समझ में नहीं आया, भाई भूत प्रेत तो आत्मा को कहते हैं, वो आत्मा जिसका कोई बॉडी नहीं है, बॉडी तो वो ग्रेवयार्ड में दफनाया हुआ है, पर वो सफेद साड़ी कहाँ से लाई?
और ये बॉडी कहां से लाया, पहना कैसे? खैर वो अलग बात है, आप ढूंढिएगा आंसर। अब आते हैं पॉइंट पर। सनातन धर्म में भूत, हमारे शास्त्रों में भूत प्रेत शब्द है, पर भूत का अर्थ है जो कोई पैदा हो गया, बन गया, वो सब भूत हैं। तो आप सब कौन हैं? जो हिंदू धर्म के हिसाब से आप सब भूत हैं। और जब हम मर जाएंगे, हम जब मर जाते हैं, प्रकर्षेण इत इति प्रेत, जो अच्छी तरह चला गया, दोबारा इस शरीर में नहीं आने वाला, उसको प्रेत कहते हैं। जब हम मर जाएंगे तो उसको क्या कहलाएगा? प्रेत। तो मरा हुआ, जो मर जाता है उसको प्रेत कहते हैं, जो पैदा होता है उसको भूत कहते हैं। हमारे शास्त्रों में, गीता में आपको पचासों भूत शब्द मिलेगा, उपनिषद में मिलेगा, यस्तु सर्वाणि भूतानि आत्मन्येवानुपश्यति सर्वभूतेषु चात्मानं ततो न विजुगुप्सते। जो सभी भूतों में खुद को देखता है, खुद में सभी भूतों को देखता है। यहाँ कौन सा भूत है? प्राणी। जो सब प्राणियों में, क्रिएचर में खुद को देखता है, मतलब वो फील करता है, खुद में वही फील करता है जो दूसरों को, तो उसको एनलाइटेंड कहते हैं, उसको रियलाइज्ड पर्सन कहते हैं। पंच महाभूत हैं, पांच बेसिक एलिमेंट्स हैं, अर्थ, वाटर, फायर एक्सेट्रा, क्योंकि ये भी बने हुए हैं। तो हमारे यहाँ भूत इसी शब्द से बना। अब प्रेत, जो मर जाता है उसको प्रेत कहते हैं, और जो बॉडी को जो कैरी करके ले जाते हैं उनको प्रेतहार कहा जाता है, मतलब प्रेत को ढोने वाला, वो बॉडी जिसमें आत्मा निकल गई है उसको प्रेत कहते हैं। बस इतनी सी बात है, भूत एंड प्रेत। तो हमारे यहाँ ये भूत प्रेत आया कहां से? मरने के बाद कोई भूत प्रेत बनता है? हमने ये अब्राहमिक Religion से बारो किया है। अब्राहमिक Religion मतलब जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी एंड इस्लाम। ये बुद्धिज्म में भी नहीं है, ये जैनिज्म में भी नहीं है, सिखिज्म, कोई भी इंडिक Religion में भूत प्रेत का कंसेप्ट नहीं था, <clears throat> क्योंकि उनकी जो मदर Religion है, जहां से ये सारे Religion पैदा हुए, वैदिक सनातन धर्म, उनमें भूत प्रेत का दूर दूर का कोई नामो निशान नहीं मिलता, कोई रेफरेंस नहीं मिलता। अगर कोई लिटरेचर में मिलने लगा, वो आज से 1200-1500 साल मैक्सिमम 1500 साल पहले लिखे गए लिटरेचर में हमें एक आधा ये भूत प्रेत टाइप की चीजों की रेफरेंस मिलने लगता है। 1500 साल पहले के कितने भी लिटरेचर है, और हिंदू धर्म के 90% लिटरेचर 1500 साल पहले के ही हैं, 5000, 8000, 10000 साल पहले के लिटरेचर है। उनमें कहीं आपको ना कोई स्टोरी मिलती है, ना कोई एग्जाम्पल मिलता है, ना उसके कोई वर्ड मिलता है, ना कोई डिस्क्रिप्शन मिलता है, नथिंग।
तो 1500-1200 साल क्यों? क्योंकि उन्हीं दिनों हम अच्छी तरह उन लोगों से फैमिलियर हो चुके थे जो जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी या इस्लाम है। फिर हमने क्रिश्चियन, इस्लाम तो तब बन रहा था, पर क्रिश्चियनिटी और जुडाइज्म जो हम काफी ज्यादा फैमिलियर हो चुके थे, उनका इम्पैक्ट हमारे Religion पर पड़ चुका था। उनके Religion में क्यों माना जाता है? उनकी अपनी लॉजिक है। उनकी लॉजिक है, वो punarjanma नहीं मानते हैं, मरने के बाद दूसरा जन्म मिलता है वो नहीं मानते हैं, उनका मोक्ष का कंसेप्ट नहीं है, उनके cycle of life and death की कंसेप्ट नहीं है तीनों Religion में। तो कंसेप्ट क्या है? सिंगल लाइफ है। जब आप अच्छा कर्म, जो भी उनके लिटरेचर में लिखा गए बातों को जब आप फॉलो करते हैं तो अच्छे हैं, नहीं करते हैं तो बुरे हैं। उसमें अच्छा Karma Siddhanta भी नहीं, अच्छा बुरा कर्म का भी कुछ खेल नहीं है। अगर आप कोई क्रिश्चियन पास्टर वगैरह प्रवचन देते हुए या मुस्लिम मुल्ला मौलवी प्रवचन देते हुए सुन लेते हैं, सच बोलो, धर्म पालन करो, तो डोंट बी फूल्ड। वो यूनिवर्सल वैल्यूज है, वो बोलना पड़ता है, नहीं तो लोग भाग जाएंगे। उनके रिलीजियस बुक में ये नहीं लिखा है। उनके रिलीजियस बुक में Swarg और नरक जाने के लिए स्पेसिफिक कंडीशंस फिक्स्ड हैं, उनमें से यूनिवर्सल, एक भी यूनिवर्सल वैल्यू नहीं है। आप स्वर्ग जा नहीं सकते हो जब तक यू बिलीव इन जीसस, कितना भी यूनिवर्सल वैल्यूज करो। तो यूनिवर्सल वैल्यूज तो बाद में ऐड किए गए क्योंकि पब्लिक की सोच बदलने लगी। तो स्वर्ग मर्त्य क्या था? तीनों Religion में ऑलमोस्ट सेम टाइप की पैटर्न है, मैं अलग अलग नहीं बताऊंगा, दोनों तीनों की जो कॉमन वैल्यू है कि there will be a day of judgement, और वो डे ऑफ जजमेंट एक पर्टिकुलर थाउजेंड ईयर्स के बाद आएगा। That will be the only one day, कोई साइकिल नहीं। अभी तक जितने मनुष्य पैदा हो चुके हैं, मर रहे हैं या मर चुके हैं, उनको वेट करना पड़ेगा। किसके लिए? डे ऑफ जजमेंट के दिन। जजमेंट समझ रहे हैं? उस दिन डिसीजन लिया जाएगा। और डे ऑफ जजमेंट जब आएगा, हर Religion की अपनी प्रोसीजर है। सपोज क्रिश्चियनिटी की लेते हैं तो भगवान जो गॉड है वो जीसस से पूछेंगे कि कौन कौन लोग स्वर्ग जाने के लायक हैं, कौन नरक जाने के। तो जो जो जीसस को बिलीव करते हैं, मानते हैं, जीसस उनको टिक करते जाएंगे, वो सब स्वर्ग जाएंगे, बाकी सब नरक जाएंगे। और इस्लाम में थोड़ी बहुत चेंज है, जो लोग कुरान और हदीस को मानते हैं और उसके हिसाब से लाइफ जीते हैं वो सब स्वर्ग जाएंगे, बाकी नरक में जाएंगे। इसी तरह थोड़ा बहुत चेंज है, पर that will be the only one day.
ये रोज रोज नहीं होगा, दोबारा नहीं होगा, चार बार नहीं होगा, one day and final day. तो अभी तक जो पैदा हुए मरे उनको वेट करना पड़ता है। इसीलिए अब्राहमिक Religion में शरीर को जलाया नहीं जाता, उनको ग्रेवयार्ड में दफनाया जाता है। क्यों? क्योंकि जब वो स्वर्ग या नरक जाएंगे वो शरीर के साथ जाएंगे। They will go with body, embodied body नष्ट नहीं होगा, इसलिए कॉफिन के साथ अंदर डाला जाता है। तो बॉडी को तो आपने दफना दिया, कब तक? डे ऑफ जजमेंट के समय वो शरीर सब उठेगा कब्र से, कब्रिस्तान से सारी शरीर, आत्मा शरीर को पा करके दोबारा उठेंगे और डे ऑफ जजमेंट में जाएंगे, जहां उनको स्वर्ग या नरक का डिसीजन होगा। तो शरीर को तो आपने कॉफिन में बांध के ग्रेवयार्ड में दफनाया, आत्मा कहां जाएगी? तो वहीं आसपास भटक रही है। जो वो भटकना, चलो आपको बुरा लग रहा है, वहीं अपना गार्ड कर रही है, भाई मेरे शरीर के साथ कोई बदमाशी ना करे, मैं कैसे जाऊंगा Swarg Narak. इसीलिए उनकी आत्मा वहां रहती है, शरीर तो दफनाया गया है। अब सपोज माफिया की आत्मा हो, परेशान तो करेगी ना, तंग करेगी, buri atma ये है। और सपोज कोई बड़ा अच्छा व्यक्ति है तो उसकी आत्मा अच्छी होगी, आपको हेल्प करेगी। इसीलिए बुरी आत्माएं, अच्छी आत्माएं, ये कंसेप्ट है। आप इसकी लॉजिक मत पूछिएगा, लॉजिक तो उन्हीं से पूछिएगा, इस, इसके पीछे क्या लॉजिक है। हमारे यहाँ तो इनमें से कोई भी, ये सब इलॉजिकल है सनातन धर्म के हिसाब से। मरने के बाद शरीर यूजलेस है, इसका कोई काम नहीं है, ये घर है, घर टूट गया, नया घर खरीदो। इसीलिए हम शरीर को डिस्पोज करते हैं। हमारे यहाँ डिस्पोज किया जाता है, जलाया भी जाता है, खाली नहीं कि जलाया जाता है, जलाया भी जाता है, पानी में भी डाला जाता है, कभी-कभी जंगल में भी फेंका जाता है, बहुत सारे तरीके हम हमारे में भी गाड़ा जाता है। हमारे यहाँ फ्लेक्सिबिलिटी है, मैक्सिमम लोग जलाते हैं, पर इसका अर्थ नहीं कि हिंदुओं में जलाने का ही विधान है। ये भी बड़ा मिसपरसेप्शन ध्यान रखिए, हिंदुओं में सिर्फ जलाया नहीं जाता, और भी ऑप्शन है, और ऑप्शन फिजिबल है। ऐसा क्योंकि हमारे यहाँ शरीर का कोई इंपॉर्टेंस रहा ही नहीं, तो आपको रेस्पेक्टफुली उसको डिस्पोज करना है, जहां जो अवेलेबल है वही वही चीजें आप यूज करेंगे। और आत्मा, आत्मा तो मरा, मतलब शरीर छुटा, वो अपने मन बुद्धि आदि सूक्ष्म शरीर के साथ परमात्मा के द्वारा उसके लिए एक नए शरीर प्रोवाइड कर दिया गया है, उसको पाने की जर्नी में चल पड़ा।
वो अपनी या तो वो जॉइनिंग में है, और जब जॉइनिंग कर रही होती है वो कोमा स्टेज में होता है। अभी पिछले हफ्ते के ही वेदांत क्लास में, जो वेदांत क्लास में आते हैं वो पढ़ रहे थे, बड़े इंटरेस्टिंग, कि आत्मा मरने के बाद जब दूसरे शरीर तक जाती है उसकी क्या प्रोसीजर है। एक घंटे की सुनी थी। अब जब वेदांत क्लास नहीं आते वो मिस करेंगे, मैं उनको क्यों बताऊं? <laughs> ठीक है ना भाई, जो जो ज्यादा मेहनत करेगा उसको ज्यादा लड्डू मिलने चाहिए। <laughs> तो इन्होंने पढ़ा कैसे प्रोसीजर होता है, आत्मा जब निकलती है आकाश में, ईथर में जाता है, ईथर के थ्रू कैसे एयर में, एयर के थ्रू फिर वाटर ड्रॉप्स में, फिर कैसे मिस्ट में, फिर क्लाउड, फिर वाटर, फिर ग्रेन्स, फिर वो, वो उसकी अपनी फिर मनुष्य के शरीर में कैसे आता है, फिर कैसे वो सीमन बनता है, या फिर कैसे वो वो उसकी अपनी प्रोसीजर है। उस प्रोसीजर के पूरे प्रोसीजर के समय आत्मा की स्टेट कैसी होती है? डॉर्मेंट स्टेज में होता है, बिल्कुल वैसे उसको कुछ पता ही नहीं चलता। जैसे आपकी कोई बड़ी सर्जरी हो रही हो ना, तो आप जाते हैं, डॉक्टर आपको बैठा देते हैं, बातचीत करते हैं और उसी समय आपको इंजेक्ट कर देते हैं अनास्थेसिया, और बात करते करते पता नहीं आप कब सो गए। उसके बीच में आपकी शरीर की पता नहीं क्या क्या फाड़ा चीरा, कहाँ काटा कहाँ बांधा, आपके शरीर के साथ तो पता नहीं वो खेलते रहते हैं, आपको कुछ नहीं पता चला। और जब आपको पता चला, देखा सब कुछ ठीक है, पाइप लगे इधर उधर पाइप लगे, वो हुआ है जैसे बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है ना, पचास तरह के पाइप लेकर के, <laughs> तो आप भी ऐसे ही पाइप लेकर के सब बाहर निकलते हो। आप पूछते हो क्या हुआ, नहीं सब ठीक हो गया। उस पेनफुल प्रोसीजर से हुआ पर आपको पता नहीं चला। हाँ, जब आप बाहर आते हैं, अब आप कुछ दिन जब आपको रिकवर करना होता है उतना पेन लेते हैं। उसी तरह आत्मा जब शरीर से निकलने के बाद मां के पेट से पैदा नहीं हो जाता है, इन बिटवीन उसको कुछ नहीं पता लगता, वो बिल्कुल अनास्थेसिया लेकर के रहने वाले की तरह होता है। हाँ, मां के पेट से जब आता है तब वो फिर सुख दुख अच्छा बुरा जो भी है वो फील करने लगता है। तो यहाँ भूत बनने प्रेत बनने की चांस ही कहाँ है? Swarg और नरक जानने की चांस ही कहाँ है? कोई स्पेसिफिक जगह और तो फिर भूत प्रेत तो एक तो अब्राहमिक Religion के इन्फ्लुएंस, नंबर टू जो मेंटल प्रॉब्लम्स होते हैं उसके कारण से भी इस तरह के सिम्टम्स होते हैं। जैसे ये हेलुसिनेशन होता है या डिलीरियम होता है, मतलब आपको कुछ ना होने पर भी दिखाई देता है, चीजें कुछ भी नहीं है पर आपको लोग दिखाई देंगे। जो लोग आपको दावा करते हैं कि रात कुछ लोग तो दावा करते हैं सपने में भगवान आए, कृष्ण आए, दुर्गा आई, खैर वो तो स्वप्न रहा, स्वप्न तो सपना है, दैट्स ओके, उन्होंने झूठ नहीं बोला, सपने में कुछ भी आ सकता है।
पर जिनको बहुत सारे लोगों को दिन में दोपहर में आंखें खुले होने पर भी दिखता है, वो भी झूठ नहीं बोल रहे हैं, वो वो हेलुसिनेशन है, वो मेंटल प्रॉब्लम है। उसके लिए साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की जरूरत है, साइकेट्रिस्ट के पास जाने की जरूरत है, न कि इसको रिलीजियस या स्पिरिचुअल नाम देने की जरूरत है। ये एक बीमारी है, ये एक मेंटल प्रॉब्लम है। It's not a good thing, it's a bad thing, you have to fix it. केवल भूत प्रेत नहीं, कोई भी चीज जो नहीं है और आपको दिखाई देता है वो सब माइंड मेंटल प्रॉब्लम है। शारीरिक बीमारी से भी होता है, बुखार से भी होता है, और पागलपन से भी होता है। ये जो माता और शीतला वगैरह लगते हैं वो भी इसी कारण होते हैं। और इसी के कारण से एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम ह्यूमन सोसाइटी में आई, वो तो ठीक है आप भूत प्रेत मानते नहीं मानते हैं, दैट्स ओके, ये प्रॉब्लम आई हुई डायन chudail. आपको पता है इसी भूत प्रेत की कंसेप्ट को सच मानने के कारण हिस्ट्री में आपको पता है दुनिया में कोई भी चीज आती है ना बुरी होती है, वो किस पर लागू होती है? महिलाएं। मतलब लागू होती है मतलब भोगना उन्हीं को पड़ता है। Religion में जहां जहां बुराइयां आई उसका सबसे बड़ा जो विक्टिम बना वो महिलाएं ही बनती है। वो अलग बात है कि वो महिलाएं ही होती हैं जो ब्लाइंड बिलीफ के सबसे बड़े झंडेदार भी वही होते हैं, पर सफर भी वही करते हैं। ये भूत प्रेत के कंसेप्ट के कारण अगर आप हिस्ट्री देखेंगे पिछले हजार बारह सौ पंद्रह साल की, बिलियंस ऑफ लेडीज मारे गए हैं, आग में डाल दिए गए हैं, आग में जिंदा चाबुक पिटाई जाती है, छुरी चलाई जाती है, सुई फोड़े जाते हैं। क्यों? ये डायन है, ये chudail है। ये जो यूरोप आज हम देखते हैं सेवनटीन्थ एटीन सेंचुरी में हर साल डॉक्यूमेंटेड ही है, 400,000 के आसपास लेडीज हर साल मारी जाती थी या जिंदा आग में जलाई जाती थी या उनमें गरम लोहे तपाए जाते थे, क्योंकि ये chudail हैं और ये डायन हैं। विच, वहीं से शुरू हुआ विच हंटिंग वर्ड। और भारत में आज भी जो गरीब गुरबे अनपढ़ या पढ़े लिखे मूर्ख लोग भी फॉलो करते हैं। अकेले अभी सर्वे आया झारखंड में हर साल हजारों में महिलाओं को इस तरह टॉर्चर से गुजरना पड़ता है। और भारत के हर स्टेट में ये है, ये मेक्सिको में है, ये साउथ अमेरिका में है, ये यूरोप में है, ये अमेरिका में है, वो चाइना में है, दुनिया भर में ये आज भी है। इतनी मॉडर्न होने के बावजूद भी ये भूत प्रेत की साइड इफेक्ट डायन और chudail के रूप में अगेन महिलाओं को ही भोगना पड़ता है। ये बहुत सीरियस बातें हैं, समझने की जरूरत है। जब तक आप ट्रूथ एंड अनट्रूथ को डिस्क्रिमिनेट करना नहीं जानेंगे, जब तक आप ब्लाइंड बिलीव और बिलीव में डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, जब तक माइथोलॉजी और रियलिटी में डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, आप ही सफर होंगे और आप ही झंडा धरेंगे। बिल्कुल वैसे जैसे इस्लाम में ये जो लेडी जो ये हिजाब पहनते हैं और वो बुर्का पहन के हिजाब के प्रो हिजाब स्लोगन देते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे बलि के लिए जिस बकरे को ले लिया जाता है वो बकरा चिल्लाता है जिंदाबाद बलि जिंदाबाद, है ना। ये बकरे ही होते हैं जो बलि की तारीफ करते हैं, जो खुद बलि चढ़ने वाले। धन्यवाद, अगले बार फिर अगले सुनेंगे। Thank you.
Channel को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।